इस इकर सम्मेलन 2024 से एक बार फिट से प्रधान मंत्री नरेंद्रे मोधी जी का सांदार विजेसी दौरा रहा लेकर इस बार की चर्चा उनकी राजनीती की रणनीती या कूटनीती की नहीं बलकि उनकी एक फोटो सेसन की हो रही है जी हाँ सोसल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वारल हो रहा है जिसमें मोधी जी के साथ कुछ ऐसा हुआ कि लोग मजाग बनाने से खुद को रोक नहीं पा रहे है तो हुआ यू की ब्रिक से सिकर सम्मेलल में जब सभी देशों के मुख्या एक साथ खड़े होकर फोटो खिचवा रहे थे तो मोधी जी को बीच में अस्थान मिला एक तरफ रूस के प्रत्निति और दूसरी तरफ संयुक्त अरब अमिरात के अब जैसा कि सभी को मालूम है ऐसे मौकों पर फोटो खिचवाने के बाद लोग तुरम्त वहां से निकल जाते हैं क्योंकि और भी महत्वपूर काम होते हैं लेकिन यहां मामला थोड़ा अलग हो गया जब फोटो सेशन खत्म हुआ तो सभी प्रत्निती धीरे धीरे वहां से चलने लगे रूस के प्रत्निती मोधी जी के दाई और खड़े थे लेकिन भी बिना कोई ध्यान दिये सीधे आगे बढ़ गए अब मोधी जी को भी किसी के साथ चलना था तो उन्होंने तुरंद अपने बाई और मौजूर संयुक्त अरब अमिरात के प्रत्निती यानि दुबई के सेख के साथ कदम ताल मिलाना सुरू कर दिये और तो और उन्होंने सेख की कमर में हाथ डालते हुए उन्हें दोस्ती का एहसास भी करा दिया लेकिन भाई सोसल मीडिया तो सोसल मीडिया है यहां तो हर चीच पर लोग मजे लेने से पीछे नहीं हटते टुबराटी पैरोडी नाम के एक यूजर ने वीडियो को साजा करते हुए कैप्सन में लिखा मासकों में मोधी जी बिलकुल अलग थलग मज़र आये वक्तों को खुस करने के लिए दुबई के सेख के जबरन कमर में हाथ डाल कर चल दिये सोपर पावर अब इस बयान के बाद लोग भला कैसे चुप बढ़ते सोशल मीडिया पर टिपड़ियों की बाढ़ा गई कोई साधी समारो नहीं है चीन भारत का प्रतियोगी है भारत ब्रिक्स का सदस्य है और बाकी भी है सब अपने देश के इंट्रेस्ट के लिए प्रयास कर रहे हैं साधी का मिलन आपने समझा क्या उनकी इस गंभी टिपड़ी पर भी लोगों ने मजाकिया प्रतिक्रियाएं देनी सुरू कर दी क्योंकि भारी साधी कंबिलन और राजनीति कूटनीती में फर्क भले हो लेकिन सोसल मीडिया पर तो सब कुछ चलता है फिलाल दोस्तों वायरल हो रहे हैं वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है आप अपनी प्रतिक्रिया कॉमेंट में साजा करें और ऐसे वीडियोज को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें धन्वाद